होली में तो बहुत सारे गुजिया खा लिया आपने मीठे वाला। इस बार आप आलू का स्टफिंग भरा हुआ गुजिया बनाइए। नमस्कार, BhumisKitchenandlifestyle में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर बेल आइकन है, दबा के ऑल नोटिफिकेशन जो है ऑन कर लीजिए और लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए इसका बनाने का तरीका देखते हैं। यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है एक कप, सूजी लिया है हाफ कप, नमक डालें हाफ चम्मच या फिर एक चम्मच, आपके स्वाद अनुसार ले सकते हैं। अजवाइन आपको एक छोटी चम्मच लेना है। यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल या फिर सोयाबीन ऑयल, कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। इसमें दो चम्मच बड़े चम्मच। इसके बाद इन सभी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ऐसे देखिए, मिक्स करने के बाद जैसे आपके हाथों में मुट्ठी बन जाए इतना तक आपको मिक्स करना है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। पानी ज़रूरत के हिसाब से डालें। इसका हम एक हार्ड डो बनाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, रोटी जैसा। तो ऐसे इस तरीके से आपको एक डो बनाना है और इसको हम रख देंगे अलग से। और यहाँ पे मैं स्टफिंग के लिए बना रही हूँ। यहाँ पे सरसों का तेल मैंने लिया है एक चम्मच, बड़ा चम्मच, और इसमें हम हाफ चम्मच डालेंगे जीरा, दस से बारह करी पत्ता और उबला हुआ आलू दो। आलू को आप पहले से मैश करके भी ले सकते हैं। तो इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आलू और बाकी जितना भी सामान है। आलू को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आपके स्वाद अनुसार लीजिए। इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर हाफ चम्मच। उसके बाद गरम मसाला पाउडर आप ले सकते हैं या फिर भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो है अच्छे से एक स्टफिंग हमारा रेडी हो जाएगा। तो अभी हमारा स्टफिंग जो है रेडी हो गया है। अभी हम इसको गैस बंद कर देंगे और इसको बनाने का तरीका, बनाने का प्रोसेस देखेंगे कैसे बनता है। देखिए डो भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है और यहाँ पे हमारा आलू का स्टफिंग भी रेडी है। यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स लिया है।
एक बाउल में हम लेंगे मैदा हाफ कप और इसमें हम पानी डालेंगे और एक इसका भी एक बैटर बनाना है। थोड़ा सा हाफ कप जैसा पानी ले लीजिए और एक पतला घोल बनाना है इसका। ये देखिए ऐसे कंसिस्टेंसी में होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। तो ये जो घोल जो है और ब्रेड क्रम्स है ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं या फिर ना चाहे तो आप ऐसे भी इसको तल सकते हैं। तो बनाने के बाद मैं बताऊंगी आपको। फिर से हम थोड़ा सा गूंथ लेंगे जो डो था। अभी एक ऐसे छोटा छोटा बॉल बना लेंगे। तो मैंने सारे बॉल बना लिया है। तो इसको एक राउंड शेप में थोड़ा मोटा करके हम एक रोटी बनाएंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। ऐसे एक बॉल ले लीजिए और इसमें ऐसे कटोरी से हम एक काट देंगे इसको, तो पूरा अच्छी तरह से गोल शेप आ जाएगा। आप चाहे तो कोई भी टिफिन बॉक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे इस टाइप इस टाइप का एक राउंड शेप मिल गया हमें। तो उसके बाद इसके अंदर हम भरेंगे आलू का स्टफिंग और इसको हम थोड़ा सा जो मैदे का मैंने बनाया था घोल, इसको हम लगा देंगे साइड साइड में और इसको हम सील कर देंगे। आप मैदे के घोल के जगह पानी भी ले सकते हैं और साइड से दबा देंगे तो ये अंदर से सील हो जाएगा। आलू का स्टफिंग जो है बाहर से नहीं निकलेगा तलने के समय। अभी एक फॉर्क लेके, कांटा छुरी लेके इसमें एक डिजाइन बना देंगे। तो देखिए ये वाला बन गया है डिजाइन। तो इसी तरीके से बाकी जितना भी है हम बना लेंगे। अभी इसमें हम मैदे का घोल जो है इसमें डुबा देंगे और उसके ऊपर से ब्रेड क्रम्स से ऊपर से हम ऐसे कोट कर लेंगे और इसको हम अलग से रखते जाएंगे। तो आप एक साथ बहुत सारे बेल लीजिए, ऐसे गोल गोल कर लीजिए। उसके बाद तीन चार एक साथ ऐसे आप सील कर लें और ऐसे तैयार करके रख लें। ऐसे आप बनाएंगे तो बहुत जल्दी जल्दी आप बना पाएंगे। आप डायरेक्ट इसको तेल में तल सकते हैं।
बिना मैदे का घोल और बिना ब्रेड क्रम्स लगाते हुए भी आप डायरेक्ट तल सकते हैं।
अभी तेल ऑलरेडी गर्म करने के लिए मैंने रख दिया था, तो तेल गर्म हो चुका है और उसके बाद हम तेल में तलेंगे।
ब्रेड क्रम्स जो है और मैदे का जो घोल है वो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको डाल सकते हैं या फिर ऐसे भी आप डायरेक्ट तल सकते हैं बिना ब्रेड क्रम्स और बिना जो मैदे का घोल डाल के। तो इसको लगभग चार से पाँच मिनट तक इसको मीडियम आंच में इसको तलना है। तो देखिए तलने के बाद इस तरह से आपको आवाज़ आएगा, मतलब एकदम क्रिस्पी बनता है ये। आप चाहे तो Evening Snacks में या फिर ब्रेकफास्ट में किसी भी तरह इसको खा सकते हैं। और इसमें मैंने मैदे का इस्तेमाल नहीं किया है तो बहुत हेल्दी गुजिया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो Like करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं और शेयर ज़रूर करें। Thank you.